जैमातादी वैशनोदेव से जुड़ी हर लेटेस चैन करी जानने के लिए सब्सक्राइब करें डिवोशनल पॉइंट और बैल आइकन भी ज़रूर दबाएं जानकारी के लिए बता देना चाता है जो की 27 दिसंबर को हुई है यह नजारा सबसे पहला आप सभी भक्तों तक डिवोशन पॉइंट लेकर आए तो आप इस वीडियो को डिवोशन पॉइंट की देखने के बाद सब्सक्राइब करना हमें चल्ड को ना भूले साथ इस वीड आप मांद सुभार रात में लगभग माइनस 4 दिकरी तक बना रहता है और अगर बात करी जाए ताप मान दिन में लगभग साथ दिकरी तक बना रहता है तो बहुत जादा इस समय यात्रपे ठंड बढ़ गई है वही आप भक्तों की जानकारी के लिए बता देने चाता हू जब बरबारी का महौल भी भक्तों को देखने के लिए मिलता है तो यह कहिने का यह अपना में बहुत ही एच्छी खबर है अगर आप भक्तों को यह वीडियो पसंदा रही ही तो हमाई चनल को फटाफट से सब्सक्राइब करना ना बुले इस चीटी को भक्तों जा शेयर करना भी ना बुले वही भरबारी के चलते हेलिकोप्टर सेवाई भी भक्तों के लिए पूरी तरीके से बंद कर दी गई है हाला कि यह टेंप्रेरी बंद किया गया है जो हेलिकोप्टर सर्विसीज हैं उमीद है आने वहले समय में जब हेलिकोप्टर सर्विसीज को शुरू करा जाएगा जब जो बरबारी है जो मोसम है वो काफिय तक ठीक हो जाएगा वही रोवे सर्विस की बात करी जाए रोवे सर्विस पून लूप से चल रही है यानि कि इस समय बरबारी होने के बाद भी रोवे सर्विसस पून रूप से चल पा रही है खक्तों को रोवे की सर्विस मिल पा रही है वह याँ आप भक्तों को बता देना चाहता हूँ श्री मात रशनस दें यातरा पर बाकि सभी सुविधाई जैसे बेटरीकार पोनी यानि के घोड़े खचरपाल की सुविधाई भी भक्तो को मिल पा रही है तो आपको कोई भी संकट का सामना यात्रा के दुरान में नहीं करना पड़ेगा उमिदा आप सही भक्तों को वीडियो पसंद आई होगी, अगर आप भक्तों को वीडियो पसंद आई है तो मैं चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले, इस वीडियो को सही मादर के भक्तों तो शेर करना ना भूले, वहिए अगर आप चाते हैं श्रीमातरशन दी यात्रस ज जी रोजा ना नहीं हो ताजा तस्वीरे प्राप करना तो आप हमें इस्टागाम और फेस्बुक पर भी फोलो कर सकते हैं जिसका लिंक आपको स्क्रीन पर डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा मिलते हैं ली वीडियो में तब तक के लिए जैम आता दी